नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ रोहित पुनेठा। दुनिया में सबसे लोकप्रिय नेताओं में प्रधानमंत्री narendra modi का नाम पहले स्थान पर बरकरार है। Global Leader के तौर पर सबसे बड़े नेता के रूप में narendra modi की पहचान दुनिया काफी पहले ही स्वीकार कर चुकी है। अमेरिका के मॉर्निंग कंसल्ट के सर्वे के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी छिहत्तर फीसदी अप्रूवल रेटिंग के साथ विश्व नेताओं की सूची में टॉप पर बने हुए हैं। सर्वे के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी की अप्रूवल रेटिंग सूची में दूसरे स्थान पर मौजूद नेता की अप्रूवल रेटिंग से दस फीसदी अधिक है। मोदी Global Leader क्यों हैं, सबसे लोकप्रिय क्यों हैं, इसके पीछे एक नहीं बहुत सी वजह हैं। PM Modi के नेतृत्व में भारत तरक्की तो कर ही रहा है, मुश्किलों के समय में समाधान के रास्ते के लिए दुनिया भी PM Modi की तरफ ही देखती है। narendra modi ग्लोबल साउथ की आवाज बनकर उभरे हैं। दुनिया ने देखा कि किस तरह से जी ट्वेंटी की मेजबानी भारत ने की और इसी दौरान मोदी के प्रयासों से अफ्रीकन यूनियन जी ट्वेंटी में शामिल हुआ। अब आगे बढ़ते हुए चीजों को आपको समझाते चलते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो Biden प्रधानमंत्री मोदी से ऑटोग्राफ लेने की बात कहते हैं। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन उन्हें वैश्विक नेता और भारत की नीतियों के मुख्य गारंटर कहते हैं। पुतिन कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी को भारत और भारत के लोगों के खिलाफ जाने के लिए कोई भी ताकत मजबूर नहीं कर सकती। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री उन्हें मोदी द बॉस कहते हैं। पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री पैर छूकर प्रधानमंत्री narendra modi का आशीर्वाद लेते हैं, उनका स्वागत करते हैं अपने देश में। हिंदुस्तान में मोदी विकास की गारंटी बने हुए हैं। विकास के कारण अपनी पार्टी बीजेपी की जीत की गारंटी भी प्रधानमंत्री मोदी बने हैं। ये कहना आज के मौजूदा परिप्रेक्ष्य में यह बिल्कुल सही है कि मोदी है तो मुमकिन है। सर्वे को लेकर हम आगे भी बात करेंगे, लेकिन अभी बात करते हैं रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की, जिन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi की तारीफ करते हुए कहा कि PM Modi ऐसे वैश्विक स्तर के नेता हैं जिन्हें भारत के हित और भारत के लोगों के खिलाफ जाने के लिए बरगलाया या धमकाया नहीं जा सकता, इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। वो अपनी नीतियों के मुख्य गारंटर हैं, यानी गारंटी की बात हिंदुस्तान के लोग ही नहीं कर रहे, पूरा विश्व कर रहा है, खुद पुतिन कर रहे हैं।
First of all, let me say that the relations between Russia and India are consistently developing in all the areas, and the main guarantor for that is the policy led by Prime Minister Modi. His Excellency is one of the politicians of the global scale that I was talking about previously, without giving the names.
I cannot imagine His Excellency Modi getting intimidated or being forced to take any steps or actions that would go against the national interests of India and the people of India. And there is pressure against him.
तो आपने सुना क्या कहा व्लादिमीर पुतिन ने। अब बात करते हैं दुनिया के लोकप्रिय नेताओं को लेकर जो एक सर्वे किया गया था, वो सर्वे क्या कहता है और उस सर्वे की पांच बड़ी बातें वो क्या कहती हैं। कई सालों से दुनिया में मोदी सबसे लोकप्रिय नेता हैं, ये इस सर्वे की सबसे बड़ी बात है। इस सर्वे में आगे और क्या-क्या बातें खास हैं वो भी मैं आपको बताता हूं। इस सर्वे में आगे कहा गया कि कोरोना के समय में प्रधानमंत्री मोदी सबसे लोकप्रिय शख्सियत, सबसे लोकप्रिय नेता पूरे विश्व में रहे। मोदी की अप्रूवल रेटिंग लगातार सत्तर फीसदी से अधिक बनी हुई है। दूसरे नंबर के नेता की रेटिंग मोदी से दस प्रतिशत, अ, यानी कि टेन परसेंट जो है वो कम है। यानी कि आप पहले ये समझिए कि पहले और दूसरे स्थान में दस परसेंट का अंतर है, जो कि एक, एक बड़ा अंतर जिसको कहा जाएगा। और जो Biden, जिनको, अ, जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, जिसको, अ, वर्ल्ड का लीडर कहा जाता है अमेरिका, उस देश के राष्ट्रपति जो Biden को भी इस लिस्ट में, इस सर्वे में आठवां नंबर मिला है। ये वो लिस्ट है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी नंबर वन पर काबिज हैं इस सर्वे में। अब प्रधानमंत्री मोदी नंबर वन कैसे हुए हैं, इसे भी समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। दरअसल ऑनलाइन वोटिंग में भारत में छिहत्तर फीसदी लोगों को मोदी का नेतृत्व स्वीकार है, ये बात सामने आई। छिहत्तर परसेंट लोगों ने इस बात को स्वीकार किया। भारत में केवल अट्ठारह फीसदी लोग इस सर्वे से सहमत नहीं हैं, जबकि छह प्रतिशत लोगों ने इस सर्वे में अपनी कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी है। लेकिन हमको देखना होगा पहला आंकड़ा, और पहला आंकड़ा कहता है कि छिहत्तर फीसदी लोग हैं हिंदुस्तान में जो इस बात को मानते हैं, जिन्होंने सर्वे में अपनी राय दी है, और वो राय प्रधानमंत्री मोदी के फेवर में जाती है, जो कि एक वर्ल्ड लीडर के तौर पर उनकी जो एक शख्सियत है, उनकी छवि है, उसको और ज्यादा मजबूत करती है। मॉर्निंग कंसल्ट का सर्वे अक्सर सटीक माना जाता है और खास बात यह है कि दो हज़ार सोलह में अमेरिका में चुनाव को लेकर हिलेरी क्लिंटन पर भी जो मॉर्निंग कंसल्ट का सर्वे है वो ठीक माना गया था और क्लिंटन को अनुमान के मुताबिक ही वोट उस दौरान दो हज़ार सोलह में हासिल हुए थे। अब सवाल यह है कि मोदी को लेकर इतनी लोकप्रियता क्यों है? इसको लेकर दुनिया के कुछ नेताओं को सुनिए सुनिए जो दुनिया के बड़े-बड़े जो देश के नेता हैं वो प्रधानमंत्री मोदी को लेकर क्या कहते हैं।
Prime Minister Modi is the boss.
I think is the, the, the most uh, loved one of all around the world. Uh, but I mean, this has really proven uh, that he has been a major leader, and congratulations for that.
I think you are an inspiration for the rest of the world. You have set some very ambitious targets when it comes to clean water for over 1 million households and for renewable energy, uh, including offshore wind. I am convinced that India and Denmark have a huge untapped trade and investment uh, potential.
Prime Minister Sri Narendra Modi, we owe you a debt of gratitude. When the world locked its borders and globalization failed, you showed the world that globalization can still succeed and there is still love when the hardest of times hit us.
और सिर्फ राजनीति ही नहीं बल्कि दुनिया की कला और संस्कृति से जुड़े जो लोग हैं, जो बड़ी-बड़ी हस्तियां हैं, वो भी प्रधानमंत्री मोदी का सम्मान करते हैं। एक और तस्वीर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। अमेरिका में अमेरिकी गायिका मैरी मिलबेन ने प्रधानमंत्री narendra modi के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया था। ये देखिए, ये अमेरिका की गायिका हैं और जब प्रधानमंत्री मोदी मंच पर पहुंचे थे तो किस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी के पैर छूकर उनका स्वागत किया। ये सिर्फ एक पैर छूने भर के तौर पर इस तस्वीर को नहीं देखा जाना चाहिए। इस तस्वीर को आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि कैसे जो भारत की कला और संस्कृति है उसका प्रचार प्रसार पूरे विश्व में हो गया है। एक पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री ने एक welcome किया था प्रधानमंत्री narendra modi का अपने देश में जब वहां पर गए थे तो उस दौरान पैर छूकर उनका welcome किया था। और ठीक ऐसे ही एक तस्वीर अमेरिका में भी सामने आई जब प्रधानमंत्री मोदी के welcome के लिए सॉन्ग जब परफॉर्म कर रही थी अमेरिकी गायिका, जब मोदी मंच पर पहुंचे तो उन्होंने पैर छूकर आशीर्वाद दिया। तो भारत की कला और संस्कृति किस तरीके से पूरी दुनिया में अब फैलती जा रही है, ये उसकी भी एक तस्वीर है। अब ये जानना आपके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि जिस सर्वे की हम बात कर रहे हैं, जो सर्वे, अ, ये कहता है कि प्रधानमंत्री मोदी इस दुनिया की सबसे मजबूत शख्सियत हैं, ये सर्वे कैसे होता है, इस सर्वे को करता कौन है, वो आपके लिए जानना जरूरी है। दरअसल अमेरिका स्थित कंसल्टेंसी फर्म है मॉर्निंग कंसल्ट, और उसी कंसल्टेंसी फर्म मॉर्निंग कंसल्ट का यह सर्वे है जिसने ये बताया कि प्रधानमंत्री मोदी दुनिया में टॉप पर हैं, सुप्रीम लीडर हैं। पॉलिटिकल इंटेलिजेंस रिसर्च फर्म है ये, जिस फर्म की मैं बात कर रहा हूं आपको। Global leader approval rating tracker है ये जो सर्वे है। 29 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच इस सर्वे को चलाया गया था और इस सर्वे के दौरान, इस ड्यूरेशन के दौरान, यानी कि 29 नवंबर से 5 दिसंबर के दौरान के जो सर्वे के आंकड़े हैं, उस आंकड़ों के आधार पर यह फैसला किया गया। मॉर्निंग कंसल्ट साप्ताहिक अप्रूवल रेटिंग जारी करता है और उस वीक जो सर्वे किया गया था मॉर्निंग कंसल्ट की तरफ से, जिसकी डेट मैं आपको बता रहा हूं उनतीस नवंबर से 5 दिसंबर के बीच, उसकी जो रेटिंग सामने आई वो रेटिंग ये कहती है कि प्रधानमंत्री मोदी सिर्फ, प्रधानमंत्री मोदी पूरी दुनिया के सुप्रीम लीडर हैं, नंबर वन पोजीशन पर बने हुए हैं। दरअसल मोदी लगातार दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर बने हुए हैं। अमेरिकी फर्म मॉर्निंग कंसल्ट के ग्लोबल लेवल पर हुए सर्वे को ही अगर हम देखें तो मई 2023 में छिहत्तर परसेंट जो वोट है वो प्रधानमंत्री मोदी को मिले थे। जुलाई 2022 में, यानी कि अब हम थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं, जुलाई 2022 की बात करूं, जब ये सर्वे कराया गया था उस सर्वे में भी 75% वोट प्रधानमंत्री मोदी के लिए मिले थे। उससे पहले मार्च 2022 में जब यह सर्वे कराया गया था तब 77 फीसदी मत प्रधानमंत्री मोदी को मिले थे। जनवरी 2022 में इकहत्तर फीसदी, सितंबर 2021 में 70 प्रतिशत मत प्रधानमंत्री मोदी के फेवर में पड़े थे। तो ऐसा नहीं कि एक बार जो साप्ताहिक सर्वे है उसमें प्रधानमंत्री मोदी नंबर वन है, लगातार बार बार सर्वेस कराए जाते रहे हैं और बार बार इन सर्वेस के जो रिजल्ट, जो आंकड़े निकलकर सामने आते हैं वो ये बताते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी दुनिया में अब एक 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 बड़े एक्सेप्टेड लीडर के तौर पर उनकी छवि है और Global Leader वाली जो छवि है वो लगातार प्रधानमंत्री narendra modi की मजबूत होती जा रही है। पूरी दुनिया प्रधानमंत्री मोदी का सम्मान करती है और यही वजह है कि उनसे उम्मीद भी लगातार बढ़ती जा रही है। मोदी जनता के नायक के रास्ते विश्व नायक बन चुके हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि मोदी देश के विकास और जनता के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध और आत्मविश्वास से भरे हुए हमेशा नजर आते हैं। उनका साफ कहना है कि दल से बड़ा देश है, देश से बड़े देशवासी हैं और भारत विकसित होकर ही रहेगा।
एक समर्पित भाजपा कार्यकर्ता के संस्कार होते हैं। हमारे लिए दल से बड़ा देश है।
हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देशवासी है। साथियों, सबके प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धि कर सकते हैं। मुझे देश की अमृत पीढ़ी पर भरोसा है। हमारा लक्ष्य एक है, साधना एक है, सपना एक है। भारत विकसित होकर रहेगा। इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार सभी मतदाताओं का अभिनंदन करता हूं। जो भी विजयी हुए हैं उनको शुभकामनाएं देता हूं और हम सब मिलकर के देश के सामान्य मानवीय की आशा अपेक्षाओं को पूरा कर पाएं। मैं आप सब कार्यकर्ताओं को आपके माध्यम से मैदान में जो लोग मेहनत कर रहे थे उन सबको हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं।
इन्फिनिटी फोरम के दूसरे संस्करण को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि आज पूरी दुनिया भारत से उम्मीद लगाए हुए है।
इसी साल मार्च में ऑस्ट्रेलिया के पीएम ने कहा था कि भारत ग्लोबल साउथ को लीडरशिप देने के लिए मजबूत स्थिति में है। कुछ महीने पहले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भी कहा है कि भारत में रेड टेपिज्म कम हुआ है, निवेश का बेहतर माहौल बना है। आज पूरी दुनिया भारत से उम्मीदें लगाए हुए है और ये ऐसे ही नहीं हुआ है। ये भारत की मजबूत होती अर्थव्यवस्था और पिछले 10 वर्षों में किए गए ट्रांसफॉर्मेटिव रिफॉर्म्स का रिफ्लेक्शन है।